हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel master of current affair and GK में आप सबका स्वागत है। और दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे कि CTET सात जुलाई 2019 को जो एग्ज़ाम हुआ था, उसमें जो है प्राइमरी और जूनियर में कितने लोगों ने फॉर्म भरा था और कितने लोग पास हुए हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि सीटीईटी के नतीजे घोषित और तीन लाख इक्यावन हज़ार अभ्यर्थी जो है सफल हुए हैं। टोटल इसमें तीन लाख इक्यावन हज़ार जो है सफल हुए हैं अभ्यर्थी। केंद्रीय शिक्षा बोर्ड ने सात जुलाई को आयोजित सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीटीईटी के नतीजे रिकॉर्ड तेईस दिन के भीतर, यानी कि अभी तक जो है चालीस से बयालीस दिन में आते थे, लेकिन पिछली बार भी लगभग दिसंबर में जो हुआ था एग्ज़ाम उसका भी अट्ठाईस से तीस दिन के आसपास जो आया था रिजल्ट, लेकिन इस बार जो है तेईस दिन के ही अंदर आया, यानी पहली बार जो तेईस दिन के अंदर जो है रिजल्ट को जारी किया गया CTET के।
पेपर वन पहली से पाँचवीं और पेपर टू छठी से आठवीं, यानी आप सबको पता है कि पेपर जो है पहला जो होता है पेपर फर्स्ट जो वन टू फाइव के लिए है और पेपर सेकंड जो होता है सिक्स टू एट के लिए। तो दोनों पेपर के लिए कुल उनतीस लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्ताईस अभ्यर्थी जो है पंजीकृत थे। यहाँ पर देख सकते हैं, इनमें से तेईस लाख सतहत्तर हज़ार इकतीस परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी थी। इस बार पेपर वन और पेपर टू में कुल तीन लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ तीस परीक्षार्थियों ने सी टी ई टी को क्वालिफाई किया। तीन लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ तीस ने। नतीजों को सी टी ई टी की website W W W dot C T dot N I C dot in पर देखा जा सकता है। सी बी एस ई के अनुसार देश भर से पेपर वन के लिए दो लाख चौदह हज़ार छः सौ अट्ठावन व पेपर टू के लिए एक लाख सैंतीस हज़ार एक सौ बहत्तर परीक्षार्थियों ने क्वालिफाई किया है। पेपर फर्स्ट के लिए सोलह लाख छप्पन हज़ार इक्यावन पंजीकृत अब परीक्षार्थियों में से तेरह लाख उनसठ हज़ार चार सौ अठहत्तर ने परीक्षा दी थी, जबकि पेपर टू में पंजीकृत बारह लाख छियासठ हज़ार एक सौ छत्तीस परीक्षार्थियों में से दस लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ तिरपन परीक्षा में उपस्थित हुए थे। परीक्षा के लिए एक सौ चार शहरों में उनतीस सौ बयालीस सेंटर बनाए गए थे। परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की अंक तालिका व सफल हुए उम्मीदवारों के सर्टिफिकेट जल्द ही डिजिटल लॉकर में अपलोड जो है कर दिए जाएंगे। तो आप सबको पता है कि CTET जो है पहले मार्कशीट जो है पोस्ट ऑफिस के ज़रिए भेजता था घर पे, लेकिन अब जो है डिजी लॉकर में इसका मार्कशीट आता है। डिजी लॉकर एक ऐप है जिसमें डिजिटल रूप में आपके मार्कशीट को रखा जाता है। तो पिछली बार से ही ये व्यवस्था लागू की है सी बी एस ई ने। सी बी एस ई ने दिसंबर 2018 में हुए सी टी ई टी से डिजिटल लॉकर में प्रमाण पत्र अपलोड करने की सुविधा शुरू की थी। परीक्षा में जो भी उम्मीदवार किसी पेपर में साठ फीसदी व उससे अधिक अंक प्राप्त करता है उसे सफल माना जाता है। तो ये थी आज की CTET की न्यूज़। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।